आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी सूखा नाश्ता, जिसे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। और इसमें हमने जो मसाले डाले हैं उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। मार्केट में जो बेकरी में मिलती है ना बिस्किट, वैसा ही टेस्ट आएगा इसका, बहुत ही टेस्टी है। बिना चाशनी के ये हम बनाएंगे। तो इसे कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। स्वागत है आपका mitaksh mom and recipe में। तो इसके लिए हमने लिया है यहाँ पर आधा कप चीनी का पाउडर, शुगर पाउडर लिया है और आधा कप ही हमने लिया है दूध। दूध हमारा फुल क्रीम होगा ना तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। दूध की जगह आप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दूध लिया है ताकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बने। और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर और एक छोटी चम्मच ही लेंगे सौंफ। सौंफ डालने से ना हमारे जो मीठे ये बिस्किट बनेंगे ना, ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और इसके बाद हमने इसमें डाला है थोड़ा सा नमक, आधा छोटी चम्मच आप इसमें नमक डाल दें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही टेस्टी बनेंगे हमारे जो बिस्किट बनेंगे। और बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है। तो जितना हमने मिक्सचर बनाया है उसके हिसाब से डेढ़ कप गेहूं का आटा परफेक्ट है। इससे हमारा ये जो इसका डो बनेगा ना वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसे हमने पहले एक कप आटा डाला है और उसके बाद आधा कप और डाल दिया है। और इसके बाद हमने यहाँ पर ना चार चम्मच इसमें डाल दी है सेमोलिना, चार से पाँच चम्मच, जो खाने वाला चम्मच होता है ना जिससे हम दाल चावल खाते हैं, उससे पाँच चार पाँच चम्मच आप डाल दें इसमें। और एक चौथाई कप यानी कि चार चम्मच इसमें डाला है तेल, रिफाइंड तेल डाला है। और अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका डो बनाकर रेडी कर लेंगे। इसका आटा अच्छे से बन जाएगा, बहुत ही आसान है। इसके बाद हमने इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दिया है ताकि जो हमारे बिस्किट बने ना वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता बने। उसके लिए सोडा डाल देंगे तो बहुत ही अच्छे खस्ता बनते हैं। तो बस आटा गूँथ कर रेडी कर लेना है। हमने इसमें चाशनी डाली है ना, तो ये थोड़ा सा हाथ में बहुत ज़्यादा चिपकेगा, तो आप घी लगा लें हाथ में थोड़ा सा और फिर इसे इस तरह से गूँथे तो ये बहुत ही अच्छे से आटा हमारा गूँथ कर रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा आप घी लगा कर गूँथेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। बस ये डो बनाकर रख दें। आप इसे थोड़ी देर फूल जाने दें दस मिनट तक, या फिर आप तुरंत भी बना सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। फिर उसके बाद हमने इसके दो पार्ट कर लिए हैं। तो पहले हम एक पार्ट लेंगे, उसके बिस्किट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो हमने एक पार्ट लिया है, उसका इस तरह से रोल बनाया आटे का दस मिनट के बाद। और रोल बनाने के बाद अब हम एक नाइफ़ लेंगे, चाकू लेंगे, उसमें थोड़ा सा घी या तेल लगा लेंगे और उससे इस तरह से इसे कट कर देंगे। तो इस तरह से कट करने से क्या होगा, ये जो इसमें ना दरारें आएंगी तो बिस्किट एकदम खस्ता बनेगी। जो दरारें आएंगी ना उससे देखकर आपको लगेगा कि हाँ मतलब हमारी जो बिस्किट बनने वाले हैं वो बहुत ही खस्ता बनने वाली हैं। अब इसका हमें एकदम स्क्वायर शेप देना था, इसलिए हम इसे पहले ऐसे कट करेंगे और फिर साइड से कट कर देंगे। तो बीच में जो बनेंगे ना वो एकदम थोड़े स्क्वायर शेप के और थोड़े राउंड शेप के बिस्किट बनकर रेडी हो जाएंगे। तो इसी तरह से हम कट कर लेंगे और जो बचा हुआ आटा है उसे दूसरे वाले पार्ट में मिलाकर और उसका रोल बना लेंगे। और बस ये हमारे टेस्टी से खस्ता बिस्किट की जो डिज़ाइन है वो बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना, बस मेज़रमेंट का ध्यान रखेंगे तो ये बहुत ही खस्ता रखेंगे। और सबसे ज़्यादा ध्यान हमें कब रखना है इसका, जब हम इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करते समय हमें इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है ताकि ये उसमें मेल्ट ना हो जाए तेल के साथ। ये देखिए हमारे करारे से बिस्किट जो हैं वो सेकने के लिए एकदम रेडी हो गए हैं। तो यहाँ पर हमने तेल को भी गर्म कर लिया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस जैसे हम इसमें तेल में डालें ना तो हल्के हल्के बुलबुले आए, इतना तेल गर्म होना चाहिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और एक एक करके बिस्किट इसमें डाल देंगे। तो एक एक करके बिस्किट डाल देंगे और थोड़ी देर इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। आप टाइम देखकर भी दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें, गैस का फ्लेम लो कर दें और इसे ऐसे ही छोड़ दें तो ये अपने आप फूल कर ऊपर आने लगेंगे। जैसे ये सिक जाएंगे ना नीचे से तो ये फूल कर ऊपर आने लगेंगे। तो आप टाइम देखकर भी दस मिनट छोड़ देंगे और देखेंगे आप इसे कि इतने ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं कि आप इसे कलछी से उठा नहीं सकते हैं। आप इसे फोक की सहायता से उठाकर देख लें, एकदम इसमें इतनी सारी दरारें आई हैं, वो कैमरे में दिख नहीं रही हैं। आप जब खुद बनाएंगे तो देखेंगे तो उससे पता चलता है कि ये जो बिस्किट है ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता बेकरी स्टाइल बनने वाले हैं। जैसे बेकरी में बिस्किट मिलते हैं ना सौंफ वाले, वैसे ही सौंफ जीरा के बिस्किट जो मिलते हैं तो इसी तरह ये बनने वाले हैं, बहुत ही टेस्टी। तो जब 10 मिनट हो जाए, जब ये तैर कर ऊपर आ जाए ना तो आप इसे फोक की सहायता से पलट दें। मैं हमेशा फोक का ही इस्तेमाल करती हूँ। इसकी जगह आप टूथपिक या आपके पास ऐसा कुछ है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, नुकीला सा कुछ हो तो। और जब ये दोनों तरफ से सिक जाएंगे ना तो ये थोड़े हार्ड हो जाएंगे, तो फिर आप इसे कलछी की सहायता से आप इसे पलट कर अच्छे से दोनों तरफ से गोल्डन कलर होने तक सेक लें। पूरे टाइम हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है और इसे अच्छे से सेकना है। तो बस इसे सेकने में 20 से 25 मिनट का टाइम लगेगा, तो आपको पेशेंस रख के सेकना है, क्योंकि हम कुछ भी खाना बनाते हैं ना तो उसे बनाना देखकर जितना आसान लगता है उतना आसान रहता नहीं है, उसे बनाने में टाइम तो लगता है। तो ध्यान रखें इस बात का और पेशेंस के साथ इसे बना लें। और जब ये अच्छे से सिक जाए थोड़ा सा गैस का फ्लेम तेज़ करें और इसे फटाफट निकाल लें और ठंडा कर लें। और उसके बाद आप इसे किसी भी टाइम सर्व करें, जब भी आपका इसे खाने का मन हो। और जो बचे हुए बिस्किट हैं उसे आप एयर टाइट डिब्बे में बंद करके बाहर ही रखें, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये खस्ता से टेस्टी बिस्किट बनकर रेडी हैं। अगर recipe आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और ढेर सारी मठरी की रेसिपीज़ हैं, नमक वाली मठरी, मीठी मठरी, चाशनी वाली मठरी, सब तरह की मठरी की रेसिपीज़ हैं, मिठाई की रेसिपीज़ हैं, तो आप उन्हें ज़रूर चेक करें। आपको recipe बहुत ही सरल, घर पर कैसे बनाएं आसानी से कम सामान में, तो इस तरह की रेसिपीज़ हैं, तो आप ज़रूर देखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।